चलो सर अब आ जाओ अगला चैप्टर that is department में। डिपार्टमेंट चैप्टर का देखो ये इलस्ट्रेशन नंबर 23 है इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में पेज नंबर 498। चलो जल्दी से कर लेते हैं, इस पे बहुत इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, इस बार आने का चांसेस बहुत हाई है। क्या बोल रहा है देखो, A and company has two department P and Q, दो डिपार्टमेंट है। Department P sell goods to department Q at normal selling price, तो goods are sent at normal selling price, तो यहां पर स्टॉक रिजर्व का कॉन्सेप्ट आएगा। From the following particular prepare departmental trading PL for the year ended 31st March 18 and also ascertain the net profit to be transferred to balance sheet. तो आपको डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग पीएल बनाने के लिए बोल रहा है और बोल रहा है कि बताओ प्रॉफिट कितना जाएगा बैलेंस शीट में, वही नेट प्रॉफिट निकालने बोल रहा है जनरल पीएल बना के। क्या क्या दिया देखो, मैं बात कर रहा हूं ओपनिंग स्टॉक ट्रेडिंग में, परचेस ट्रेडिंग में, गुड्स फ्रॉम पी मतलब पी डिपार्टमेंट क्यू को भेज रहा है तो ट्रेडिंग में जाएगा सर, ये आईडीटी है इंटर डिपार्टमेंट ट्रांसफर। वेजेस ट्रेडिंग में जाएगा, ट्रैवलिंग एक्सपेंस पीएल में, closing stock at cost to department, जिस डिपार्टमेंट का उसका कॉस्ट है, जो भेजा होगा उसका तो सेलिंग प्राइस होगा, ये तो ट्रेडिंग में जाता है। सेल्स जाएगा आपका ट्रेडिंग में, प्रिंटिंग जाएगा पीएल में। तो ये सब समझ में आ रहा है। The following expense incurred for both the department were not apportioned between department. Salaries, advertisement expense, general expense, depreciation बोलता है 30% है 96,000 पे, 96,000 पे 30% मतलब 28,800 का डेप्रिसिएशन। अब ये सब खर्चा अगर तोड़ दिए तो एलोकेटेड एक्सपेंस है, डिपार्टमेंटल पीएल में जाएगा, और नहीं तोड़ पाए तो अनएलोकेटेड एक्सपेंस रहेगा, ये जनरल पीएल में जाएगा। The advertisement expense of department are to be apportioned in turnover ratio. Turnover मतलब कौन सा रेशियो हो गया? सेल्स रेशियो के अंदर, तो टर्नओवर रेशियो मतलब सेल्स रेशियो में बांट दिया जाएगा। तो मुझे दिखाई दे रहा है सेल्स रेशियो सर, ये रहा सर, सेल्स रेशियो में बांट दिया जाएगा 30-20। अच्छा, salaries and depreciation are to be apportion in two is to one, तो सैलरी को भी तोड़ सकते हैं, एडवर्टीजमेंट तोड़ ही रहे हैं, एंड वन इज टू थ्री, रुक जा, सैलरी का है टू इज टू वन और डेप्रिसिएशन वन इज टू थ्री, ये भी तोड़ देंगे। जनरल एक्सपेंस को तोड़ना है थ्री इज टू वन में, थ्री इज टू वन, तो सारा खर्चा तोड़ सकते हैं, तो एलोकेटेड एक्सपेंस है। ठीक है, तो एक एक करके एक काम करो, तुम चालू करो। तो क्या चालू करें भाई, यही चालू करो और क्या। देखो तुम पहले क्या बनाएगा, departmental trading PL, department P का कॉलम, डिपार्टमेंट क्यू का, टोटल बनाना है तो बनाओ, नहीं भी बनाओ तो कोई दिक्कत नहीं है सर। अब मैं यहां से देख रहा हूं, सबसे पहले मिला ओपनिंग स्टॉक 5 लाख और 0, तो मैं यहां पर लिखना चालू किया टू ओपनिंग स्टॉक 5 लाख और 0 आ गया। ठीक है सर। इसके बाद मिला मुझे टू परचेस 28 लाख और 3 लाख, तो टू परचेस 28 लाख और 3 लाख ट्रेडिंग में आ गया। अच्छा सर, और देखने दो। उसके बाद है सर ये गुड सेंट वाला है, कौन भेज रहा है, 8 लाख का माल पी भेज रहा है, तो पी में सेल टाइप का चीज है, क्रेडिट होगा, और क्यू को मिल रहा है तो क्यू में डेबिट होगा, पी में क्रेडिट होगा।
देखो पी में क्रेडिट हो गया आठ लाख और क्यू को मिला तो क्यू में डेबिट हो जाएगा। आईडीटी बोलते हैं, इंटर डिपार्टमेंटल ट्रांसफर। सर हो गया इंटर डिपार्टमेंटल ट्रांसफर। सर आगे चलिए तो आप। अच्छा वेजेस है देखो दोनों का मिल गया 350 और 2 लाख, तो टू वेजेस 350 और 2 लाख यहाँ दिखाई दे जाएगा सर, 350 और 2 लाख। सर और क्या मिला सर, और देखने दो हमें और क्या मिल रहा है यहाँ पर। उसके अलावा ट्रेडिंग में जाने लायक है सेल्स 30 लाख और ये क्या है यार 20 लाख है शायद, तो 30 लाख और 20 लाख, तो बाई सेल्स 30 लाख और 20 लाख, ये भी हो गया। और देखो क्लोजिंग स्टॉक भी दिया हुआ था, ये भी बैठा लो, क्लोजिंग स्टॉक आठ लाख और दो लाख नौ हजार है, तो बाई क्लोजिंग स्टॉक आठ लाख और दो लाख नौ हजार बैठा दिया। अब सोचो ट्रेडिंग का सारा आइटम बैठा दिया तो जीपी निकल जाएगा, तो तुम two GP nine fifty nine lakh nine निकाल लिया, जीपी ब्रॉड डाउन कर दो नाइन फिफ्टी और नाइन लाख नाइन, यहां तक तो हो गया सर। अब सारा खर्चा एक साथ बैठा दो जो तोड़ा हुआ है एलोकेटेड। पहला है ट्रैवलिंग एक्सपेंस twenty thousand one sixty, मैं यहां पर लिख रहा हूं ट्रैवलिंग एक्सपेंस ट्वेंटी थाउजेंड और वन सिक्सटी बैठा दिया सर। ट्रैवलिंग एक्सपेंस के बाद मिल रहा है printing and stationery thirty and twenty five, उसके बाद मैं यहां लिखा printing and stationery thirty and twenty five. एक एक करके सैलरीज थ्री थर्टी उसको टू इस टू वन में तोड़ने बोला है, तो मैं अगला खर्चा सैलरीज को तोड़ दिया टू इस टू वन के रेशियो में। सर एडवर्टीजमेंट को बोला टर्नओवर यानी सेल्स के रेशियो में, सेल्स था थर्टी लाख ट्वेंटी लाख मतलब थ्री इस टू टू का रेशियो, तो एडवर्टीजमेंट को तोड़ दो, देखो एडवर्टीजमेंट को लोग तोड़ दिया है थ्री इस टू टू का रेशियो में तोड़ दिया सर। सर हो गया सर, तोड़ दिया सर। उसके बाद जनरल एक्सपेंस को बोल रहा है थ्री इस टू वन में तोड़ दो फाइव लाख को, तो जनरल एक्सपेंस को देखो थ्री इस टू वन में तोड़ दिया सर, ठीक है सर। और ऐसा डेप्रिसिएशन का twenty eight eight hundred one is to three में तोड़ना है, तो देखो depreciation twenty eight eight hundred को वन इस टू थ्री में भी तोड़ दिया करके अब क्या बचा, नेट प्रॉफिट आ गया, तो बस नेट प्रॉफिट है। अब जनरल पीएल का सेक्शन बन रहा है, ये जो नीचे बन रहा है इसको जनरल पीएल बोलते हैं, ये आप net profit total net profit पहले ब्रॉड डाउन कर लो। अब पी क्यू को माल भेज रहा है तो क्यू का जो क्लोजिंग स्टॉक है उसमें से थोड़ा सा पी का माल है, उसमें पी का प्रॉफिट घुसा हुआ है, तो पी का क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व निकलेगा। ओपनिंग स्टॉक रिजर्व नहीं निकलेगा क्योंकि क्यू का कोई ओपनिंग स्टॉक नहीं है, क्लोजिंग स्टॉक है, इस पे क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व निकालना पड़ेगा। हम्म ठीक है सर। तो इसके लिए क्या क्या चीज चाहिए सर, मैं बता रहा हूं सर रिजर्व निकालने के लिए क्या क्या चाहिए सर। मैं बोल रहा हूं सबसे पहले एक काम करो, क्लोजिंग स्टॉक तो है, मेरे को कंटेंट रेशियो चाहिए सर। ध्यान से समझो, मुझे कंटेंट रेशियो चाहिए कौन से डिपार्टमेंट का, क्यू डिपार्टमेंट का। अब कंटेंट रेशियो कहां से लाएंगे सर, एक एक करके खर्चा उठाते हैं सर। मैं दिखाता हूं सर आपको, वापस से क्वेश्चन फ्रेश करके दिखा रहा हूं आपको, एक एक करके खर्चा क्या क्या चीज सर। इधर डिपार्टमेंट में देखो, इनका पी और क्यू डिपार्टमेंट है, यही है ना, है ये नहीं यार, इसके नीचे वाला है शायद, हाँ ये रहा। अब देखो इधर में एक एक करके इनका मैं कंटेंट रेशियो निकाल रहा हूं। कंटेंट रेशियो में सबसे पहले चाहिएगा परचेज तीन लाख का है, तो मैं यहां लिखना चालू किया। देखो मेरा बात, मेरा कंटेंट रेशियो में परचेज है सबसे पहले, और परचेज मिला तीन लाख रुपए का, ठीक है सर। इसके बाद आपके पास है आईडीटी आठ लाख रुपए का, मैंने लिखा आईडीटी है अपने पास कितने रुपए का, आठ लाख रुपए का, ठीक है। वेजेस का खर्चा है दो लाख रुपए का, वेजेस का खर्चा कितने का है, दो लाख रुपए का। और कोई खर्चा तो नहीं है। तो मैं आपको बस इतना ही बोलना चाह रहा हूं कि अपना टोटल कॉस्ट अगर आप दिमाग लगाओ तो अपना टोटल कॉस्ट हो गया तेरह लाख रुपए का। अब अपने को पहले निकालना चाहिए कंटेंट रेशियो। कंटेंट रेशियो के लिए क्या करना चाहिए, आपको लेना चाहिए IDT divided by total cost into hundred. अपना आईडीटी कितना है सर, एट लाख, टोटल कॉस्ट कितना है थर्टीन लाख। अब इनटू हंड्रेड कर लीजिए, तो भैया आठ लाख इंटू सॉरी आठ लाख डिवाइडेड बाई तेरह लाख कर लिया, तो ये आ रहा है sixty one point five four percent. ये कंटेंट रेशियो निकला जी। क्या निकल गया भैया, ये कंटेंट रेशियो निकल गया सर, ठीक है सर। कंटेंट रेशियो निकालने के बाद अगला जो मुझे चाहिए होता है वो है जीपी रेशियो चाहिएगा, सेंडिंग डिपार्टमेंट का मतलब पी डिपार्टमेंट का। और जीपी रेशियो का फॉर्मूला है बच्चे, GP divided by sale plus IDT into hundred. हाँ, इंस्टीट्यूट के बुक में भैया एक छोटा सा कैलकुलेशन मिस्टेक है, इसीलिए मैं ये दिखा रहा हूं सर, नहीं तो मैं नहीं दिखाता सर। हाँ भैया बताओ, आपका जीपी कितना निकला था? जीपी चाहिए पी का 950, तो ये 950 ले लिया मैंने, ठीक है भैया, ये 950 है, डिवाइडेड बाय सेल, सेल है 30 और आईडीटी है 8, तो ये 38 हो गया। तो मैं यहां लिख दिया आपके लिए 30 और ये रहा 8, 38। परसेंटेज के लिए मैंने निकाल दिया इंटू हंड्रेड, तो 950 डिवाइडेड बाई 38, ये 25% आ गया। तो मुझे पता चल गया हमारा जीपी रेशियो कितना परसेंट है बच्चे, 25% है। और लास्ट स्टेप है सर, अपने को निकालना है क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व। क्या निकालना है सर, क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व निकालना है। तो क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व के लिए आपको लेना पड़ेगा closing stock of receiving department. Receiving department कौन है, ऑफ क्यू डिपार्टमेंट, इनटू फिर आपको इसको करना है कंटेंट रेशियो। कंटेंट रेशियो भी किसका चाहिए, ऑफ रिसीविंग यानी क्यू डिपार्टमेंट। तो क्यू का माल पता चल जाएगा इससे, और क्यू का प्रॉफिट के लिए जीपी रेशियो चाहिए ऑफ जो भेजा है पी डिपार्टमेंट।
आप देखो क्लोजिंग स्टॉक कितना था, क्लोजिंग स्टॉक था क्यू का दो लाख नौ हजार, तो मैंने लिखा दो लाख नौ हजार। कंटेंट रेशियो कितना है, कंटेंट रेशियो है 61.54%, तो 61.54% और जीपी रेशियो है 25%। बस two lakh nine thousand into sixty one point five four percent into twenty five percent, तो ये मिला के अगर मैं राउंड ऑफ करने चला जाऊं तो राउंड ऑफ करके आएगा three to one five five, three to one five five आपका क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व आना चाहिए। और देखो यहां पर टू क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व, यहां पर ये देखो चेंज होना चाहिए 32155, यही निकाला ना मैंने 32155। सर इंस्टीट्यूट का आंसर अलग क्यों है सर? उन्होंने क्या किया, उन्होंने कंटेंट रेशियो में गड़बड़ी कर दिया, उन्होंने कंटेंट रेशियो में एट बाई इलेवन लिया, उन्होंने, उन्होंने वेजेस नहीं लिया सर। नहीं समझा बात? हम लोग जो सोल्यूशन कर रहे हैं कंटेंट रेशियो में देखिए हमने वेजेस भी लिया है सर, वेजेस, क्योंकि सामान बनाने में वेजेस भी लगता है। इन्होंने ये 2 लाख को छोड़ दिया, इसके वजह से डिफरेंस आ गया। पर आपका छोड़ने से नहीं चलेगा सर, आपको लेना पड़ेगा सर, क्योंकि जब कोई सामान बनता है तो उसके अंदर वेजेस भी तो घुसा ही होगा ना यार। हम्म, तो मैं ऐसा उम्मीद कर सकता हूं कि आपको ये सम समझ में आ गया है। तो फटाफट रिकैप कर लो, करेक्शन कर लो छोटा सा, ये करेक्शन था इसलिए मैंने लिख के आपको दिखा दिया सर ऐसे स्टेप्स। और ये सबसे आसान तरीका है, बाकी लोग जैसे करते हैं बहुत लंबा चौड़ा तरीका होता है, मेरा एकदम स्टेप वाइज सजाया हुआ अकाउंटिंग है भाई साहब, दिमाग ही नहीं लगाना पड़ता है। चलो ठीक है, ये हो जाएगा। तो भैया आंसर में क्या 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 फर्क आ जाएगा सर? वो आपके आंसर में ज्यादा कुछ फर्क नहीं आएगा। तो उधर में आपका है six forty five two hundred minus three two one five five कर दिए, तो यहाँ पर आ, क्या बचेगा सर? आपका जो प्रॉफिट है six thirteen zero four five, ये प्रॉफिट बचना चाहिए। बस सर खत्म है। आप फट से ये वाला एक बार रिकैप कर लो, फिर अगले समय चलो।